नमास्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर आज हम एक बेहद रोचक और एतिहासिक विशे पर चर्चा करेंगे किया आप जानते हैं कि 18 सदी में जादातर पुरुष और महिलाय पढ़ना या लिखना नहीं जानते थे इसलिए उस समय महत्वपून विचारों को समप्रेशित करने के लिए छपे हुए शब्दों की बजाए चित्र और प्रतीकों का अधे कोप्योग किया जाता था आज हम लू बार्बियर द्वारा बनाए गई एक प्रसिद पेंटिंग का विशलेशन करेंगे जो डिकलेरेशन ओफ राइट्स की सामगरी को प्रतीकों के माध्यम से व्यक्त करती है तो चलिए इन प्रतीकों को समझने की कोशिश करते हैं और जानते हैं कि ये किस तरह महत्वपून विचारों को दर्शाते हैं ये पेंटिंग 1789 में बनाई गई थी जब फ्रांसीसी क्रांती अपने चरम पर थी इस पेंटिंग में कई प्रतीकों और छवियों का उप्योग किया गया है जो उस समय के महत्वपून विचारों को दर्शाते हैं पेंटिंग में उप्योग किये गई प्रतीक Painting के मुख्य प्रतीकों को समझने के लिए हमें एक-एक करके इन प्रतीकों की व्याख्या करनी होगी 1. French Flag सबसे पहले painting में French Flag को देखा जा सकता है जो स्वतन्त्रता, समानता और भरात्रत्रत्रुआ का प्रतीक है ये क्रांती के मूल सिध्धानतों का प्रतीक है और जन्ता के अधिकारों की घोष्णा का समर्थन करता है 2. तूटे हुए जन्जी Painting में तूटे हुए जन्जीरों का भी चित्रन है जो दास्ता और उत्पिरन से मुक्ती का प्रतीक है इतिहास में जंजीरों का उपयोगदासों को बांधने के लिए किया जाता था. जब जंजीर तूट जाती है, तो ये दास्ता के आंत और स्वतंतरता की शुरुआत का प्रतीख बन जाती है. ये प्रतीक हमें याद दिलाता है कि स्वतंत्रता एक मुल्यवान अधिकार है जिसे संघर्ष और बलिदान के माध्यम से प्राप्त किया जाता है अगला प्रतीक है पंखो वाली महिला का यह महिला कानून की मानवी करण का प्रतीक है पंखो वाली महिला ये दर्शाती है कि कानून को सभी के लिए न्याय और समानता की सुरक्षा करनी चाहिए ये प्रतीक हमें बताता है कि कानून केवल शब्दों का एक समूव नहीं है बलकि ये उन उचतम मानकों और मूलियों का प्रतिनेदित्व करता है जिन पर एक समाज अधारित होता है त्रिकोन में आख पेंटिंग में त्रिकोन के अंदर एक आख भी दिखाई देती है जो ग्यान का प्रतीक है ये और सीन आई कहलाता है और इसका अर्थ है कि यहांग सब कुछ देख सकती है ये प्रतीक ये दर्शाता है कि ज्यान अंधकार को दूर करेगा और प्रकाश फैलाएगा राजदन राजदन एक और महत्वपूर्ण प्रतीक है जो राजाओं और शासकों की सत्ता और अधिकार को दर्शाता है लेकिन इस पेंटिंग में ये प्रतीक ये बताने के लिए उप्योप किया गया है कि सत्ता केवल कुछ चुनिंदा लोगों के हाथ में नहीं होनी चाहिए बल्कि ये समान रूप से सभी के लिए होनी चाहिए अपनी पूंच को कातता हुआ साम पेंटिंग में साफ का अपनी पूंच को काटते हुए एक रिंग बनाना भी एक महत्वपून प्रतीक है ये प्रतीक अनंत्ता का प्रतीक है क्योंकि एक रिंग का कोई शुरुवात्या अंत नहीं होता ये दर्शाता है कि स्वतंत्रता और समानता के अधिकार हमेशा के लिए हैं और इनका कभी अंत नहीं होगा रेट फ्रिजियन कैप लाल फ्रिगियन टोपी का प्रतीक भी पेंटिंग में महत्वपून भूमिका निभाता है ये टोपी दासो द्वारा स्वतंत्र होने के बाद पहनी जाती थी इस प्रकार ये स्वतंत्रता का प्रतीक है फ्रांसीसी क्रांती के दौरान ये टोपी क्रांतिकारियों द्वारा पहनी गई और स्वतन्त्रता, समानता और भायचारे के आदर्शों को दर्शाने लगी बंडल ओफ रोग्स पेंटिंग में एक और महत्वपूर्ण प्रतीक है छड़ियों का बंडल, जिसे फासिस कहा जाता है एक छड़ी को आसानी से तोगा जा सकता है, लेकिन पूरे बंडल को तोड़ना मुश्किल होता है ये प्रतीक एकता में बलका संदेश देता है इसका अर्थ है कि जब हम एक जुट होते हैं तो हम मजबूत होते हैं और कोई भी चुनोती का सामना कर सकते हैं लो टैबलत अंत में, पेंटिंग में कानून की पट्टी भी दिखाय देती है ये प्रतीक ये दर्शाता है कि कानून सभी के लिए समान है और सभी इसके सामने बराबर है ये दर्शाता है कि कोई भी व्यक्ति कानून से उपर नहीं है और सभी को समान न्याय मिलना चाहिए पेंटिंग की सामाजिक और राजनीतिक महत्वपूर्णता इस पेंटिंग की महत्वपून ता सिर्फ इसके प्रतीकों तक ही सीमित नहीं है बल्कि यह उस समय की सामाजिक और राजनीतिक स्थिति को भी दर्शाती है लबाबिय ने इस पेंटिंग के माध्यम से यह स्पष्ट किया कि क्रांती के विचार समाज के हर वर्ग के लिए हैं चाहे वह किसी भी प्रिष्ट भूमी का हो आज के समय में भी ये पेंटिंग और इसके प्रतीक हमें बहुत कुछ सिखा सकते हैं स्वतंत्रता, समानता और भ्रात्रत्व के विचार आज भी उतने ही महत्वपून है जितने की उस समय थे आधुने का अंदोलनों और सामाजिक संधर्शों में भी इन प्रतीकों का उप्योग होता है जो ये दर्शाता है कि क्रांती के विचार अभी भी जीवित है तो दोस्तों, आज हमने देखा कि कैसे लव बाविया की पेंटिंग ने 18 सदी के महत्वपून विचारों को प्रतीकों और छवियों के माध्यम से प्रकट किया ये पेंटिंग सिर्फ एक कला का नमूना नहीं है, बल्कि ये है एक इतिहासिक दस्तावेज भी है जो हमें उस समय की सामाजिक और राजनीतिक परिस्थितियों को समझने में मदद करता है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, तो प्रिपया लाइक और सब्सक्राइब करना न भूले और कमेंज में हमें बताएं कि आप और किस विश्य पर वीडियो देखना चाहेंगे धन्यवाद